हेलो बच्चों, नमस्ते। कैसे हो आप सभी? बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आप सभी की पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। और जो आप इंतज़ार कर रहे थे कि मैम कब संस्कृत का आ, क्लास स्टार्ट होगा या संस्कृत की क्लास कब स्टार्ट होगी, तो देखिए आपका इंतज़ार ख़त्म होने को है। आ, आज हम नया आ, आज हम देखिए बच्चों, हमारी जो UP-Board संस्कृत की आपकी पुस्तक है, उस पुस्तक का पहला चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है कवि Kulguru Kalidas जी। उससे पहले हमने इंडेक्स पूरा डिसाइड कर डिस्कस कर लिया है, अच्छी तरह से देख लिया है इंडेक्स में कि हमने हमें क्या पढ़ना है, क्या चीज़ें हमें छोड़नी है और किन चीज़ों को ध्यान आकर्षित करना है, ये सारी चीज़ें हमने देख ली है। व्याकरण में हमें क्या क्या पढ़ना है तो बहुत कुछ हमने देख लिया है। उसके बाद आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। हमारी UP-Board 10th class Sanskrit की नई यात्रा शुरू होने वाली है। तो बिल्कुल चिंता मत करिए, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, मिलकर पढ़ेंगे, ना मैं अकेली पढ़ाऊंगी ना आप अकेले पढ़ेंगे, बल्कि मैं, हम और आप दोनों मिलकर पढ़ेंगे। तो इस तरह से हमारी जो यात्रा है बहुत ही अच्छी मंगलमय होने वाली है। तो इसके लिए सबसे पहले हमको क्या करना है कि जिस भी मतलब जो भी हम लेसन पढ़ते हैं, जो भी चैप्टर पढ़ते हैं, उस चैप्टर के जो कवि है या जिससे भी संबंधित है, अगर कवि आए हैं कोई तो उनका परिचय पढ़ेंगे हम। सबसे पहले उनका इंट्रो पढ़ेंगे, फिर उनके द्वारा लिखे गए जो लेसन है या गद्य में है या पद्य में है, जो भी है वो सारी चीज़ें पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमारी जो बुक है वो है संस्कृत गद्य भारती, और संस्कृत गद्य भारती में हम गद्य साहित्य पढ़ेंगे सबसे पहले, यानी जो गद्य में लिखा गया है, जो श्लोक और किसी सूक्तियों में और इनमें लिखा जाता है, तो मंत्रों में लिखा जाता है, वो पद्य कहलाता है। और ऐसे ही कोई पैराग्राफ के अनुच्छेद के रूप में लिखा जाता है, निबंध हो या कोई कहानी हो या कोई नाटक हो, तो वो क्या कहलाता है, गद्य में लिखा, गद्य कहा जाता है। आज हम जो शुरू करने वाले हैं वो UP-Board 10th class Sanskrit की बुक का फर्स्ट चैप्टर है जिसका नाम है कवि Kulguru Kalidas जी। और कालिदास जी के बारे में सभी जानते हैं और नहीं जानते हैं तो हम इस चैप्टर के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे कि कौन कालिदास जी थे, क्या उन कैसी विभूति थी वे, और किस तरह का उनका व्यक्तित्व था, किस तरह की रचनाओं को उन्होंने हमारे साहित्य जगत में स्थान दिलाया है, किस तरह का उनका वक्तव्य था और किस तरह के विचार थे, कैसे कैसे ऐतिहासिक पक्षों को लेकर उन्होंने रचनाएं की है, नाटक लिखे हैं। ठीक है, नाटक भी अब देखिए जो भी नाटक लिखे हैं या जो भी उन, उनकी जो रचनाएं हैं वो सारी की सारी पद्यात्मक शैली के अंतर्गत आती है। तो कालिदास में कालिदास जी की बात करें तो अभिज्ञान शाकुंतलम का नाम सबसे पहले आता है, क्योंकि अभिज्ञान शाकुंतलम को बताने के लिए या भारत का नाम किस प्रकार से भारत रखा गया है, या भारत की संस्कृति किस प्रकार की थी, या भारत में देशी राजाओं का स्तर कैसा था, ये चीज़ें बताने के लिए अभिज्ञान शाकुंतलम का बहुत बड़ा स्थान है। इसी तरह से उनके रघुवंश नामक जो नाटक है, रघुवंश महाकाव्य में भी आप जो रघुवंशी है, हमारे भारत देश की नींव, हमारी भारतीय संस्कृति की हिंदू समाज की जो नींव है रघुवंश, उस उनके जो काल है या उनके जो समय है, उन समय के अंतर्गत आप बहुत सारी चीज़ों को देख सकते हैं। तो ऐसे ही हम बहुत सारी चीज़ों का अध्ययन करेंगे। कवि Kulguru Kalidas के द्वारा लिखे गए जितने भी साहित्य है, जितने भी महाकाव्य है, खंड काव्य है, नाटक साहित्य है, इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पढ़ेंगे बहुत अच्छे से और समझेंगे कि समझेंगे कि कवि Kulguru Kalidas जी का व्यक्तित्व कैसा था। तो उससे पहले हम यहाँ पर उनका व्यक्तित्व पढ़ते हैं, उसके बाद उनके द्वारा लिखा गया जो परिचय है वो पढ़ेंगे। तो इस व्यक्तित्व को पढ़ने के लिए सबसे पहले हमें संस्कृत का जो परिचय है वो भी पढ़ना होगा कि संस्कृत साहित्य क्या है, किस तरह से लिखा जाता है, उसमें कालिदास की भूमिका क्या है, और भी कवियों की भूमिका क्या है। तो ये सारी चीज़ें हम इसके अंतर्गत पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आते हैं हम यहाँ पर परिचय की तरफ। एक सामान्य परिचय है कि संस्कृत भाषा का साहित्य इतना समृद्ध है, समृद्ध समझते हो, संपन्न है, मतलब सारी चीजें उसके अंदर समाहित है। चाहे आप किसी व्याकरणिक दृष्टि से, भाषा की दृष्टि से, किसी भी चीज़ों को ले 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 लो, काव्य सौंदर्य में भाव पक्ष को ले लो, कला पक्ष को ले लो, सभी चीज़ों को ले लो। समृद्ध क्या, समृद्ध शब्द का जो अर्थ होता है वो क्या होता है कि सभी चीज़ों से, सारी सुख सुविधाओं से संपन्न होना, उसे समृद्ध कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर संस्कृत भाषा का जो साहित्य है वो इतना समृद्ध है कि उसे विश्व की किसी भी भाषा के समक्ष प्रतिस्पर्धी रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है। किसी भी भाषा के समक्ष, विश्व की, इस संसार की जितनी भी भाषा है उन भाषाओं के सामने प्रतिस्पर्धी यानी प्रतियोगिता के रूप में आप इसको उनके सामने खड़ा कर सकते हो। लेकिन संस्कृत में ऐसी ऐसी चीज़ें हैं। आज हम जो वैज्ञानिक प्रगति देख रहे हैं, है ना, एरोप्लेन उड़ रहा है, हवाई जहाज उड़ रहा है या हेलीकॉप्टर उड़ रहा है, ठीक है, तो उससे पहले भी यानी कि ये जो ऐसे वाहनों का, ऐसे वायुयानों का जो आविष्कार हुआ है, ये आविष्कार हमारे संस्कृत साहित्य में पहले ही हो चुका था। ठीक है, क्योंकि हमारे जो हमारे हिंदू संस्कृति की जो सबसे प्राचीन भाषा कही जाती है वो संस्कृत भाषा थी। मनुष्य की बोलचाल की भाषा थी ये संस्कृत भाषा। उसके बाद धीरे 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 समय परिवर्तन के साथ साथ धीरे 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 ये संस्कृत भाषा हिंदी भाषा में परिवर्तित हो गई देवनागरी लिपि के आगमन से, और ये धीरे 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 हिंदी भाषा में परिवर्तित हो गई। अब संस्कृत भाषा भी देखिए दो प्रकार की होती है, एक वैदिक संस्कृत होती है, एक लौकिक संस्कृत होती है। जहाँ पर वेद, उपन्यास, पुराण, इन चीजों का जो, इन ग्रंथों का जो निर्माण हुआ है, ग्रंथों को लिखा गया है, वो वैदिक संस्कृत में लिखा गया है। ठीक है, और अभी जो हम जो संस्कृत भाषा पढ़ रहे हैं वो कौन सी है, लौकिक संस्कृत भाषा। तो वैदिक संस्कृत भाषा थोड़ी सी कठिन होती है, लौकिक संस्कृत भाषा समझने में आसान होती है। तो लोगों की, जन समुदायों को समझने में आसानी हो, इसलिए यहाँ कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है, लौकिक संस्कृत भाषा का प्रयोग किया गया है, जो लोगों के लिए उपयोगी हो, इसलिए लौकिक कहा गया है।
आगे देखिए कि इस भाषा में महाकाव्यों, खंड काव्यों तथा नाटकों की परंपरा सहस्त्राब्दियों से प्रचलित है। सहस्त्र यानी कि हजारों शताब्दियों से पहले से प्रचलित है ये कि इस भाषा में, संस्कृत भाषा में महाकाव्य लिखना है या खंड काव्य लिखना है या कोई नाटक साहित्य लिखना है, तो ये सब लिखने की जो परंपरा है, साहित्य के क्षेत्र में देखें तो लिख, साहित्य लिखने की जो परंपरा है वो आज की नहीं है, हजारों साल पहले की है। तो हमारे हिंदू हिंदू धर्म संस्कृति में या भारतीय संस्कृति के अंदर इस संस्कृत भाषा का महत्व अति प्राचीन है, अति समृद्ध है और अति महत्वशाली है। ठीक है, आगे चलते हैं कि संस्कृत भाषा में बहुत से कवि हुए हैं और बहुत से महाकवि हुए हैं। महाकवि जिन्होंने अपनी लेखन लेखन क्षमता को इतना उत्कृष्ट कर दिया है, उतना आगे मतलब उत्कर्ष तक पहुंचा दिया है लेखन साहित्य को कि वो महाकवि की श्रेणी में आ गए हैं। उसके बाद जिनमें कालिदास को सर्वोच्च स्थान प्राप्त है। ठीक है, संस्कृत भाषा को संस्कृत भाषा से संबंधित जितने भी रचनाएं हैं, जितने भी साहित्य है या महाकाव्य, खंड काव्य या नाटक साहित्य, इनको लिखने में कुछ तो कवि कहलाए और कुछ महाकवि कहलाए। और इन्हीं महाकवि की श्रेणी में कालिदास जी का नाम भी सर्वोपरि सर्वश्रेष्ठ रूप में लिया जाता है। तो महाकवि की श्रेणी में कालिदास भी एक महाकवि के रूप में प्रसिद्ध हुए हैं। ठीक है, इनकी धवल कीर्ति, धवल का मतलब इनकी स्वच्छ कीर्ति, उनका यश देश देशांतर देशांतर तक फैली हुई है। इनकी जो कीर्ति है यानी कि इनका जो यश है, ये जितने फेमस हुए हैं वो केवल अपने देश में नहीं, अन्य देशों में भी इनकी रचनाओं को लेकर इनकी प्रसिद्धि हो चुकी है। इनके अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक के अध्ययनोपरांत, अध्ययनोपरांत का मतलब होता है पढ़ने के बाद, पढ़ने के बाद इनके अभिज्ञान शाकुंतलम एक नाटक है। इनके तीन नाटक है, कौन कौन से? अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीय और मालविका अग्निमित्र। इन नाटकों के माध्यम से, उसमें भी इन नाटकों के माध्यम से महाकवि कालिदास जी बहुत ही प्रसिद्ध हुए हैं, उनका यश चारों दिशाओं में फैला है। उसके अलावा ये जो अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक है, इसको पढ़ने के बाद ही पाश्चात्य विद्वानों, पाश्चात्य विद्वानों यानी कि विदेशी विद्वानों की अभिरुचि संस्कृत साहित्य के अध्ययन की ओर हुई थी। यानी कि जब तक अभिज्ञान शाकुंतलम का अध्ययन नहीं किया था किसी ने, जैसे ही पाश्चात्य विद्वानों ने अभिज्ञान शाकुंतलम के अनुवाद को पढ़ा और जाना कि इसके अंदर क्या तत्व विद्यमान है, क्या रूपरेखा विद्यमान है, कौन सी विशेषताएं भारतीय संस्कृति को लेकर यहाँ आई है, उन चीजों को पढ़ने के बाद में उनका ध्यान संस्कृत साहित्य की तरफ गया कि संस्कृत साहित्य कितनी समृद्ध भाषा कही जा सकती है, समृद्धशाली, बहुत ही संपन्नशाली भाषा कह जा, कही जा सकती है, जिसमें कालिदास के महाकाव्यों का उल्लेखनीय वर्णन किया गया है।
प्रस्तुत पाठ महाकवि कालिदास के जीवन, व्यक्तित्व एवं उनकी रचनाओं से संस्कृत के छात्रों को परिचित कराता है। ये जो पाठ है कवि Kulguru Kalidas जो हम पढ़ने वाले हैं, वो पाठ छात्रों को ये बताने का प्रयत्न करता है, पूरी तरह से बताने का प्रयत्न करता है कि कालिदास का व्यक्तित्व कैसा था, उनका इस समाज में क्या स्थान है, कौन-कौन सी रचनाएं उन्होंने लिखी है, उनको भारत के किस शीर्ष पर रखा गया है, संस्कृत साहित्य में उनका क्या स्थान है, महाकवि कहने का तात्पर्य क्या था, उनके अलग-अलग महाकाव्यों, खंड काव्यों और नाटकों में छोटा-छोटा प्रसंग दिया गया है, यानी कि छोटा-छोटा भाव प्रकट किया गया है उनके इस पाठ में कि उनके महाकाव्यों, खंड काव्यों और ये जो नाटक साहित्य है उनमें क्या-क्या तत्व विद्यमान है, किन-किन चीजों के बारे में बताया है। आगे देखिए, कवि Kulguru Kalidas, कवि कुलगुरु महाकवि कालिदास। देखिए कवि कुलगुरु भी कहेंगे, ठीक है, और महाकवि कहेंगे और फिर कालिदास। संस्कृत के कवियों में सर्वश्रेष्ठ है, उनकी कीर्ति कौमुदी विदेशों तक फैली हुई है। वे भारत के ही नहीं अपितु विश्व के श्रेष्ठ कवि के रूप में भी जाने जाते हैं। श्रेष्ठ सबसे ऊपर, केवल भारत के ही नहीं, वे विश्व के श्रेष्ठ कवियों में से जाने जाते हैं। कौन? महाकवि कालिदास। आप कवि नहीं कहेंगे, महाकवि कालिदास कहेंगे, महाकवि कालिदास कहेंगे। कालिदास की ऐसी ऐसी उत्कट रचनाओं को पढ़कर उन्हें महाकवि कहना सार्थक है। आगे देखिए, इस महान कवि के कुल, काल एवं जन्म स्थान के विषय में अनेक मतभेद है। अब देखिए, महाकवि ऐसे ऐसे महाकवि कालिदास ने रचनाएं तो रच ली इतनी अच्छी अच्छी, इतनी समृद्ध शक्ति, समृद्धशाली रचनाओं का निर्माण कर लिया, लेकिन उन्होंने अपने बारे में कुछ बताया नहीं। कभी-कभी क्या होता है कि किसी कवि को जानने के लिए उनकी रचनाओं को पढ़ना होता है। जैसे आप सूरदास के बारे में जानना चाहते हो तो सूरदास के जितने भी भ्रमर गीत के पद है या सूरसागर ये ले लीजिए, इनमें जान लीजिए, ठीक है। और या फिर आप मलिक मोहम्मद जायसी को जाना जा, जानना चाहते हो तो उनका पद्मावत उठा लीजिए, उसमें उन्होंने अपने बारे में भी बहुत सारा वर्णन किया है। लेकिन यहाँ देखिए, महाकवि कालिदास ने अपनी रचनाओं में इतने महाकाव्य लिखे हैं, इतने खंड काव्य लिखे हैं, इतने नाटक लिखे हैं जो विश्व प्रसिद्ध हो चुके हैं, जिनकी ख्याति विश्व प्रसिद्ध हो चुकी है, लेकिन फिर भी उन्होंने अपना परिचय देना मुनासिब नहीं समझा, यानी कि जरूरी नहीं समझा, और उन्होंने कहीं पर भी अपना परिचय नहीं लिखा है कि किस किस कुल में उनका जन्म हुआ था, किस स्थान पर उनका जन्म हुआ था, कहाँ के रहने वाले थे, किस समय हुआ था, ये सब मतभेद है, कोई नहीं जानता है, ठीक है। इन्होंने अपनी कृतियों में भी अपने जीवन के विषय में कुछ भी नहीं लिखा। समीक्षकों, समीक्षक किसे बोलते हैं? आलोचकों को।
समीक्षकों ने अंत में और बाह्य साक्ष्यों के आधार पर, यानी कि आंतरिक, आंतरिक यानी कि देश के अंदर या उनके जो कह सकते हैं कि उनके महाकाव्य का जो समय था उस समय को लेकर, क्योंकि एक व्यक्ति अपनी बुद्धि, मानसिक बुद्धि और शारीरिक बुद्धि के अनुसार, यानी कि मानसिक आयु और शारीरिक आयु के अनुसार ही किसी काव्य या महाकाव्य की रचना करेगा, तो उसी को ध्यान में रखकर और लोगों के द्वारा कही गई किंवदंतियों को ध्यान में रखकर और फिर कुछ आलोचकों ने कुछ समय का निर्धारण करा है, जो ऐसे ही मतलब लगभग अनुमानित कह सकते हो उसको, के आधार पर इनका परिचय प्रस्तुत किया है कि वे किस प्रकार के कवि थे, कहाँ कहाँ राज्यश्रय में रहे थे, क्या क्या करते थे, ये सारी चीजें उन्होंने अनुमानित तौर पर प्रस्तुत की है। जन्म समय एवं स्थान, कालिदास विक्रमादित्य के सभा रत्न थे। अब देखिए अनुमानित तौर पर बताया है आलोचकों ने कि विक्रमादित्य, विक्रमादित्य कौन थे? ये एक राजा थे, उन राजा के सभा रत्न थे, सभा रत्न उनकी सभा में नवरत्नों में से एक थे। ठीक है, कोई विद्वान इन्हें चंद्रगुप्त द्वितीय का समकालीन मानता है तो कोई उज्जैन के राजा विक्रमादित्य का समकालीन। अब ये सिर्फ किंवदंतियां हैं, मतभेद है, क्योंकि उन्होंने कहीं भी अपने समय, अपने जन्म और अपने स्थान का कोई वर्णन नहीं किया है। ये सिर्फ समीक्षकों का लगाया गया अनुमान है। इस महान कवि को सभी अपने अपने देश में उत्पन्न हुआ सिद्ध करते हैं। कोई लोग कहते हैं कि हमारे देश में उत्पन्न हुए थे, कई लोग कहते हैं हमारे देश में उत्पन्न हुए थे, कोई राज्य कहता है हमारे देश में हुए थे, क्योंकि हमारे अब रघुवंश की बात आती है तो रघुवंश अयोध्या के साइड का जो एरिया है वहाँ का वर्णन किया है उन्होंने, तो ये उत्तर प्रदेश की बात आ गई है। कई लोग कहते हैं कश्मीर में जन्मे थे, कई लोग कहते हैं बंगाल में जन्मे थे, तो अलग अलग, और कई लोग कहते हैं उज्जैन में जन्मे थे। तो अलग अलग समीक्षकों ने, अलग अलग विचारकों ने, अलग अलग साहित्यकारों ने महाकवि कालिदास का स्थान अपने स्थान में सम्मिलित करने का प्रयत्न किया है। कुछ विद्वान इन्हें कश्मीर में उत्पन्न हुआ मानते हैं तो कुछ बंगाल में। अनेक आलोचक इनका जन्म स्थान उज्जैन भी मानते हैं। आगे चले, कुल Kulguru Kalidas की कृतियों में वर्ण व्यवस्था के प्रतिपादन को देखकर इन्हें ब्राह्मण कुलोत्पन्न मानना माना जाता है। कुलोत्पन्न, कुल, कुलोत्पन्न का मतलब होता है ब्राह्मण कुल में उत्पन्न। ठीक है, यहाँ लिखेंगे हम ब्राह्मण कुल में उत्पन्न। ठीक है, क्या है कि उनके साहित्य में उनके जितनी भी कृतियां हैं उन कृतियों में उन्होंने वर्ण व्यवस्था का वर्णन किया। वर्ण व्यवस्था यानी कि हमारे भारतीय संस्कृति में चार वर्णों का निर्धारण किया गया है, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इन वर्णों इन वर्णों का निर्धारण करने के कारण यहाँ पर जो अन्य कवि है, आलोचक है, वे उन्हें ब्राह्मण मानते हैं कि ब्राह्मण लोग ही साहित्य की रचना करते थे, वे ही शिक्षित होते थे। तो इस तरह से वर्ण व्यवस्था के कारण उनको ब्राह्मण माना जाने लगा।
और ये शिवोपासक थे, शिव के उपासक थे, यानी कि शिव को ये पूजते थे। फिर भी राम के प्रति इनकी अपार श्रद्धा थी। रघुवंश महाकाव्य की रचना से यह बात स्पष्ट हो जाती है कि शिव की उपासना तो की है उन्होंने, लेकिन रघुवंश महाकाव्य की रचना से साबित हो जाता है कि उन्होंने राम, वे राम के भी प्रिय थे, मतलब कि राम को भी वे आराध्य के रूप में मानते थे, ऐसा माना जाता है। ये समीक्षकों का कहना है, क्योंकि कालिदास ने कहीं भी अपना परिचय नहीं दिया है, अपने होने का, अपने समय का या अपने काल का, स्थान का कोई परिचय नहीं दिया है, कहाँ के रहने वाले थे, किस काल में जन्मे थे और किस स्थान पर रहते थे, इस तरह से कोई परिचय नहीं दिया है। अब रचनाओं की बात करते हैं कि कालिदास ने रघुवंशम और कुमार संभव दो महाकाव्यों की रचना की थी। तो दो महाकाव्य कौन कौन से हैं? रघुवंशम और कुमार संभव। ठीक है, रघुवंश में राम के जब पूर्वज थे, राम के जो भी पूर्वज थे, कहाँ से रघुवंश जो आ, कुल है, वंश है, वो शुरू हुआ था, यानी कि राजा दिलीप से लेके और अग्र तक, यानी कि आगे कहाँ तक चला था, वहाँ तक के राजाओं का रघुवंश में वर्णन किया गया है। कुमार संभव में भी इसी प्रकार से वर्णन किया गया है। अब आता है मेघदूतम और ऋतु संहार नामक दो गीति काव्य है। ये क्या है? ये तो महाकाव्य है। अब ये मेघदूतम और ऋतु संहार ये गीति काव्य है, इनको गीत की तरह गाया जा सकता है। ठीक है, आगे देखिए, मालविका अग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम और अभिज्ञान शाकुंतलम नामक तीन नाटकों की रचना की है। उनमें से अभिज्ञान शाकुंतलम सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है, उनकी ये युग प्रवर्तक रचना मानी जाती है। महाकवियों को श्रेष्ठ बनाने में अब इस, ये जो अभिज्ञान शाकुंतलम है, इसका कालिदास को महाकवि बनाने में बहुत बड़ा योगदान हुआ है। तो ये रचना उनकी तीन नाटकों की रचना है। और रघुवंश में राजा दिलीप से लेकर अग्निवर्ण तक के समस्त इक्ष्वाकुवंशी राजाओं की उदारता का 19 सर्गों में, कितने सर्गों में? 19 सर्गों में वर्णन किया गया है। आपको याद रखना है कि रघुवंश में राजा दिलीप से लेके अग्निवर्ण तक के, राजा अग्निवर्ण तक के इक्ष्वाकु इक्ष्वाकुवंशी यानी इक्ष्वाकुवंशी यानी कि रघुवंश कौन से वंश के थे? इक्ष्वाकु वंश के राजा थे। और उन राजाओं की उदारता का, किस प्रकार उदार व्यक्तित्व वाले थे, किस प्रकार नम्र स्वभाव वाले व्यक्तित्व थे, उनके व्यक्तित्व को वर्णन करने के लिए यहाँ पर 19 सर्गों में किया गया है। कुमार संभव में स्वामी कार्तिकेय के जन्म का 18 सर्गों में वर्णन किया गया है। कुमार संभव में क्या गया है? स्वामी कार्तिकेय के जन्म का 18 सर्गों में वर्णन किया गया है। और रघुवंश कितने सर्गों का है? 19 सर्गों का। तो हम यहाँ लिखेंगे रघुवंश जो महाकाव्य है वो 19 सर्गों का है। और कुमार संभव, कुमार संभव जो महाकाव्य है वो 18 सर्गों का है। कितने सर्गों का है? 18 सर्गों का।
तो दो क्वेश्चन तो हमारे यहीं तैयार हो गए हैं। आगे चलते हैं कि मेघदूत में, मेघदूतम में यक्ष और यक्षिणी के वियोग को लेकर विप्रलम, विप्रलम क्या होता है? वियोग। श्रृंगार का दूसरा भाग होता है वियोग श्रृंगार का पूर्ण परिपाक हुआ है, यानी कि यक्ष और यक्षिणी प्रेमी और प्रेमिका के रूप हो जाते हैं। जब प्रेमी अपने प्रेमी से, प्रेमी अपनी प्रेमिका से दूर हो जाता है तो यहाँ पर वियोग श्रृंगार को बताया गया है, विप्रलम श्रृंगार को बताया गया है। ऋतु संहार में छह ऋतुओं का काव्यात्मक वर्णन किया गया है। मालविका अग्निमित्रम में नाटक में अग्निमित्र और मालविका के प्रेम की कथा को व्यक्त किया गया है। मालविका और अग्निमित्र के बीच के प्रेम को बताया गया है। विक्रमोर्वशी नाटक में पुरूरवा और उर्वशी का प्रेम पाँच अंकों में वर्णित किया गया है। अब देखिए पुरूरवा और उर्वशी आपको रामधारी सिंह दिनकर जी के काव्य में भी देखने को मिलेंगे। जो हिंदी पढ़ते हैं उन हिंदी में आप, आप जा, जब भी आप बात करेंगे तो यहाँ पर जो पुरूरवा और उर्वशी है उसको भी यहाँ व्यक्त किया गया है। ठीक है, अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास का सर्वश्रेष्ठ नाटक है और इसी के कारण कालिदास महाकवि का, कवि कहलाए थे, यानी कि महाकवि कालिदास कहलाए थे। इसके सात अंकों में कितने अंक हैं इसमें? सात अंकों में मेनका के द्वारा जन्म लेकर देकर परित्यक्ता पक्षियों द्वारा पोषित एवं कण्व महर्षि के द्वारा पालित पुत्री शकुंतला के दुष्यंत के साथ विवाह की कथा का वर्णन किया गया है। क्या है कि स्वर्ग की जो अप्सरा होती है कौन? मेनका। मेनका एक बच्ची को जन्म देती है लेकिन उसे छोड़ देती है। छोड़ देने के बाद में कण्व ऋषि होते हैं, वो उस बच्ची का पालन पोषण करते हैं अपने आश्रम में, और आश्रम में पालन पोषण करने के बाद जब वो बड़ी हो जाती है तो राजा दुष्यंत के द्वारा उसके साथ गांधर्व विवाह किया जाता है और इस गांधर्व विवाह के कारण और उसके बाद का जो स्वरूप है, उसके बाद की जो कथा है, उसका वर्णन यहाँ अभिज्ञान शाकुंतलम में किया गया है कि कैसे राजा दुष्यंत भूल जाते हैं कि मेरी एक प्रियतमा थी जिसके साथ मैंने विवाह किया है और वो अब मेरे द्वारा परित्यक्त कर दी गई है, छोड़ दी गई है, मैं भूल चुका हूँ उसको, और फिर अचानक से वह उसे याद आ जाते हैं क्योंकि दुर्वासा ऋषि ने उसे श्राप दिया होता है कि किसे, शकुंतला को दुर्वासा ऋषि ने श्राप दिया होता है कि तुम्हारा पति तुम्हें छोड़कर चला जाएगा और भूल जाएगा, तो उसी श्राप का ये पूर्णाति हो, पूर्णाति होती है और इस पूर्णाति के बाद में राजा दुष्यंत को अचानक से याद आ जाता है सब कुछ और वे जो शकुंतला के साथ फिर अपना जीवन यापन करना करने लग जाते हैं। अब आते हैं काव्य सौंदर्य की तरफ। तो कालिदास ने अपनी रचनाओं में काव्योचित गुणों का समावेश करते हुए भारतीय जीवन पद्धति का सर्वांगीण चित्रण प्रस्तुत किया है। क्या है काव्योचित गुण कौन कौन से होते हैं कि कहाँ पर उन्होंने अलंकार का प्रयोग किया है, कहाँ पर छंदों का प्रयोग किया है, कहाँ पर उन्होंने रस का संपादन किया है, काव्य गुण कौन सा है, लक्ष्य शब्द शक्ति कौन सी है, तो कौन सी भाषा का प्रयोग किया है, किस तरह की बात को बताने का कार्य किया है, कौन से भाव प्रस्तुत किए, तो ये सारे चीज किसमें आती है, काव्योचित गुणों के अंतर्गत आती है, काव्य सौंदर्य के अंतर्गत आती है। तो काव्य सौंदर्य की बात करें तो कालिदास ने अपनी रचनाओं में काव्योचित गुणों का समावेश करते हुए भारतीय जीवन पद्धति का सर्वांगीण चित्रण किया है। भारत की जीवन पद्धति कैसी है, अभिज्ञान शाकुंतलम में उसकी संस्कृति देख लीजिए, ऋतु संहार में भारत में आई हुई छह ऋतुओं को देख लीजिए, मालविका अग्निमित्र में मालविका और अग्निमित्र के बीच के प्रेम को व्यक्त करते हुए भारतीय संस्कृति को प्रस्तुत किया है। कुमार संभव में देख लीजिए, रघुवंश में पूरे जीवन आदर्श जीवन को प्रस्तुत किया गया है। तो ऐसे भारतीय जीवन पद्धति को प्रस्तुत करने में महाकवि कालिदास का भरपूर योगदान है। उनके काव्यों में जड़ प्रकृति भी मानव के सहचरी के रूप में चित्रित की गई है। जड़ प्रकृति किसे कहेंगे कि जो प्रकृति निर्जीव है, हम उसे सजीव नहीं कहेंगे, क्योंकि जो प्रकृति निर्जीव है जिसे मनुष्य की आवश्यकता होती है बढ़ने के लिए, खिलने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, वह प्रकृति में मनुष्य के साथ मानवीकरण अलंकार के साथ में सहचरी बनी हुई है। ऐसा लगता है कि प्रकृति भी पूरी तरह से उसके साथ है। जैसे अभिज्ञान शाकुंतलम में जब शकुंतला अपने पति ग्रह को पति ग्रह की तरफ जाती है तो जाने से पहले जब सबसे विदा लेती है तो प्रकृति में जो पेड़ पौधे पत्ते होते हैं वो अपने अपनी तरफ से कुछ उपहार स्वरूप उसे फूल पत्ते आदि प्रदान करते हैं, ठीक है। और जो पक्षी होते हैं वो उसके लिए कलरव यानी कि गाना गाते हैं। इस तरह से यहाँ पर प्रकृति को भी सहचरी के रूप में व्यक्त किया गया है। रघुवंश में दिग्विजय के लिए प्रस्थान करते समय रघु का वन के वृक्ष पुष्प वर्षा करके सम्मान करते हैं। अब देखिए प्रकृति किस प्रकार से सहचरी है। शकुंतला का मैंने बताया आपको अभिज्ञान शाकुंतला में किस प्रकार प्रकृति उसके सारे पेड़ पत्ते पौधे उसे उपहार स्वरूप पत्ते वगैरह ये देते हैं, ठीक है। अब रघुवंश जो महाकाव्य है उसमें चारों दिशाओं को जीतने के लिए जब राजा रघु वहां से प्रस्थान करते हैं तो जो वृक्ष है वो पुष्प वर्षा करते हैं उनके ऊपर। तो ये भी एक तरह का प्रकृति का सहयोग है, प्रकृति का मानवीकरण हुआ है इसके अंदर। मेघदूतम में बाह्य प्रकृति तथा अंत प्रकृति का मर्म स्पर्शी वर्णन किया गया है। मेघदूतम क्या है, मेघ के दूत कौन है, यानी बादलों के बादल एक दूत के रूप में आए हैं और वे कुछ इस संसार को बताना चाहते हैं। तो इसी प्रकृति के बाह्य स्वरूप का और प्रकृति के आंतरिक स्वरूप का दोनों का मर्म स्पर्शी वर्णन किया गया है। कवि के विचार में मेघ, धूम, ज्योति, जलवायु का समूह ही नहीं वरन वह मानव के मानव समान संवेदनशील प्राणी है। अब कवि यहाँ पर महाकवि तुलसी कालिदास जी कहते हैं, महाकवि कालिदास जी का विचार यह है कि जो मेघ होते हैं यानी बादल होते हैं केवल धुएं का एक बवंडर ही नहीं है या पानी से भरा हुआ कोई एक तत्व ही नहीं है, कि ये भी मानव के समान संवेदनशील प्राणी हैं जिनके अंदर हृदय है, जो भी जिन्हें भी पीड़ा होती है, जिन्हें सुख प्रदान होता है, संवेदनशील होते हैं। तो इस तरह से प्रकृति को भी सहचरी के रूप में प्रस्तुत करने का जो उल्लेखनीय कार्य किया है, प्रशंसनीय कार्य किया है, वो किन्होंने किया है, महाकवि कालिदास जी ने किया है। आगे देखिए, अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक में वन के वृक्ष शकुंतला को आभूषण प्रदान करते हैं तथा हरिण शावक उसका मार्ग रोककर अपना निश्चल प्रेम प्रदर्शित करता है। अभी अभी पढ़ा हम लोगों ने ये। कालिदास के काव्यों में प्रधान रस श्रृंगार है। कौन सा रस है? श्रृंगार है। श्रृंगार में आप संयोग और वियोग दोनों को देख सकते हो। मालविका अग्निमित्र में भी आप संयोग और वियोग दोनों को देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद में बात आती है कुमार संभव में। कुमार संभव में भी आप जो प्रियतम है और प्रिय प्रियनी है, यानी कि यक्ष और यक्षिणी के बीच का जो प्रेम है उसमें विप्रलम्भ श्रृंगार को देख सकते हो। तो कई तरह से, और अभिज्ञान शाकुंतलम में आप राजा दुष्यंत और शकुंतला है, वो शकुंतला जो राजा दुष्यंत के प्रेम में, प्रेम के प्रेम को पाने के लिए या उनके पास जाने के लिए दिन प्रतिदिन तड़पती रहती है, तो उसमें भी आप वियोग श्रृंगार को देख सकते हो, क्योंकि शकुंतला दुष्यंत से दूर होती है और दुष्यंत से दूर होने के कारण ये वियोग श्रृंगार को प्रकट करता है। तो ऐसे आप उनके काव्यों में प्रधान रस अगर देखोगे, सभी जगह देखोगे तो वियोग श्रृंगार अधिक देखने को मिलेगा, संयोग श्रृंगार भी मिलेगा, इसलिए श्रृंगार रस को यहाँ प्रधान माना गया है। शेष करुण रस भी है। अब करुण रस क्यों है? क्योंकि बहुत सारी जगह करुणा का संचार हुआ है और जहां पर भी करुणा का संचार हुआ है, मर्म स्पर्शी भावों का संचार हुआ है, वहां पर करुण रस का संपादन होता है। शेष करुण रस उस आदि रस उसके सहायक होकर आए हैं। रस के अनुरूप प्रसाद और माधुर्य गुणों की सृष्टि की गई है। कालिदास वैदर्भी रीति के श्रेष्ठ कवि है। जब भी वैदर्भी रीति की बात आती है वहां पर महादेव महाकवि कालिदास का नाम आता है। वे अलंकारों के विशेषकर उपमा के प्रयोग में सिद्धहस्त है। उनके नाटकों में वस्तु विन्यास अनुपम, चरित्र चित्रण निर्दोष और शैली में संप्रेषणीयता है। आगे देखिए, उनके काव्यों में मानव मूल्यों की प्रतिष्ठा की गई है। दुष्यंत शकुंतला को देखने के पश्चात क्षत्रिय द्वारा विवाह करने योग्य होने पर भी उससे विवाह करते हैं। कण्व की आज्ञा के बिना गांधर्व विवाह करके दोनों तब तक दुखी रहते हैं जब तक तपस्या और प्रायश्चित से आत्मा को शुद्ध नहीं कर लेते। अब देखिए यहाँ पर भी कुछ मानवोचित गुणों का संचार हुआ है कि जब शकुंतला ऋषि कण्व की आज्ञा के बिना दुष्यंत से गांधर्व विवाह कर लेती है तो उसकी उसको सजा मिलती है। सजा के तौर पर वह प्रायश्चित करती है और तपस्या करती है, उसके बाद ही वह पूरा प्रायश्चित कंप्लीट होता है, उसके बाद वह दुष्यंत से मिलती है। ठीक है, इस तरह से किया गया है। रघुवंशम में रघुवंशी राजाओं में भारतीय जन जीवन का आदर्श रूप निरूपित किया गया है। रघुवंशी राजा प्रजा की भलाई के लिए ही प्रजा से कर लेते थे, यानी कि अगर प्रजा से कर लिया जाता है, टैक्स कर कहते हैं किसे, टैक्स को कहते हैं कि अगर प्रजा से कर लिया जाता है तो प्रजा की भलाई के लिए ही उसे उपयोग में लिया जाएगा। और ये जो कर लेने की प्रथा है वो रघुवंशी रघुवंशियों की है, हमारे भारत के उस आदि परिवार की है, उस प्रारंभिक परिवार की है, उस वंश की है जो आज तक भी चली आ रही है कि आप जनता से टैक्स लोगे और उसी से उसका भरण पोषण पालन पोषण करोगे।
सत्य वचन बोलते थे, यश के लिए प्राण त्याग हेतु सदा तैयार रहते थे तथा संतानोत्पत्ति के लिए गृहस्थ बनते थे। कालिदास ने हिमालय से सार सागर पर्यंत, यानी कि हिमालय से लेके और सागर तक, समुद्र तक भारत की यशोगाथा को अपने काव्य में निरूपित किया है। रघुवंश, मेघदूतम और कुमार संभव में भारत के विविध प्रदेशों का सुंदर और स्वाभाविक वर्णन मिलता है। संस्कृत के कवियों में कोई भी कवि कालिदास की तुलना नहीं कर पाया है। इसी के साथ देखिए बच्चों, आज हमारा UP board tenth class Sanskrit का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट हो चुका है और हमने फर्स्ट चैप्टर जो कवि Kulguru Kalidas जी को लेकर है उनका जीवन परिचय पढ़ लिया है। जीवन परिचय तो नहीं कहेंगे क्योंकि इसमें जीवन से जुड़ी हुई कोई बातें थी ही नहीं, सब कुछ उन्होंने छुपा कर रखा था अपने साहित्य में। अपना खुद का परिचय देना वो शायद भूल गए या फिर उन्होंने इतनी महानता दिखाई कि वो अपने अपना खुद का परिचय देना उन्होंने मुनासिब नहीं समझा, यानी कि कोई ज़रूरी नहीं समझा। और उसके बाद देखिए हमने क्या पढ़ा है, उनके द्वारा लिखे गए महाकाव्य, गीति काव्य, नाटक साहित्य, इन सारी चीज़ों को पढ़ा और एक एक रचना में क्या-क्या बताया गया है ये भी हमने जाना, किस तरह का व्यक्तित्व था, पूरे विश्व में उनकी किस प्रकार की ख्याति है, तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी है। अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर टू के रूप में हम हाजिर होते हैं उनके द्वारा उनकी परिचय के रूप में जो भी बातें हैं वो सारी संस्कृत गद्य शैली में लेकर और उनका अनुवाद करते हुए, यानी कि संस्कृत गद्य जो गद्य शैली में लिखा गया उनका पाठ है, कवि Kulguru Kalidas का परिचय है पूर्ण रूप से, उसका अनुवाद करेंगे, बहुत अच्छे ढंग से करेंगे, पूरा समझ कर करेंगे ताकि एक भी प्रश्न हमसे छूट ना सके। तो इसी के साथ अभी के लिए thank you.